दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, कहा जाता है a work well begun is half done. हमारी Steel Industry के लिए भी नव वर्ष का आगाज़ बहुत अच्छा न सही, लेकिन अच्छा तो कहा ही जा सकता है। वैश्विक मंदी की तमाम चर्चाओं के बीच भारतीय स्टील मैन्युफैक्चरर्स जनवरी में अपने दाम बढ़ाने में सफल रहे। अधिकतर इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट्स ने अपने दाम जनवरी में डेढ़ रुपये से लेकर दो रुपये तक बढ़ा दिए। जब हमने इसका कारण जानना चाहा तो पाया कि हमारे घरेलू बाजार में टीएमटी की डिमांड बहुत अच्छी चल रही है। स्टील का एक बड़ा हिस्सा टीएमटी के उत्पादन में जाता है, जिस वजह से Steel Industry की सफलता काफ़ी हद तक कंस्ट्रक्शन सेक्टर पर निर्भर रहती है। भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर पर बड़े पैमाने पर खर्च किया जा रहा है। उम्मीद है आगामी वित्त वर्ष के बजट में भी सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश बढ़ाएगी, जिससे Steel Industry को और भी बल मिलेगा। वर्ष 2023 अभी शुरू हुआ है। यह वर्ष भारत समेत विभिन्न देशों की Steel Industry के लिए कैसा रहेगा, इस एपिसोड में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। यह विश्लेषण हम अपनी तरफ से नहीं बल्कि World Steel Association द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के आधार पर करेंगे। इन आंकड़ों के आधार पर हम विभिन्न देशों में Steel Demand के सिनेरियो पर नज़र डालेंगे। शुरुआत विश्व के सबसे बड़े स्टील प्रोड्यूसर China से करेंगे और एंटी क्लॉकवाइज दिशा में दुनिया भर का भ्रमण करते हुए अंत में बात भारत की करेंगे, क्योंकि अंततः वही हमारे लिए महत्वपूर्ण है। 2022 के अधिकतर समय तक China ने अपने यहाँ लॉकडाउन लगाए रखा, जिसके चलते उसकी अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान उठाना पड़ा। फिर अचानक 2022 के अंत में उसने हर जगह से लॉकडाउन हटा दिया, जिससे कोविड और भी व्यापकता से फैल गया। यानी कि कुल मिलाकर 2019 में आई बीमारी से चीन आज तक उभर नहीं पाया। ऊपर से रियल एस्टेट सेक्टर में आए सैचुरेशन की वजह से स्टील चाइनीज Steel Industry पर बुरा प्रभाव पड़ा। हालांकि चीन की सरकार ने समय-समय पर अपने रियल एस्टेट सेगमेंट को पटरी पर लाने के लिए आर्थिक सहायता का भी ऐलान किया है, लेकिन उसके तमाम प्रयास अभी तक विफल साबित हुए हैं। 2021 के मुकाबले 2022 में China की Steel Demand लगभग 4% कम हुई है और 2023 में भी स्टील एक्सपर्ट्स को China से कोई बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है। ऐसे में उन्होंने इस वर्ष China में Steel Demand का ग्रोथ फोरकास्ट जीरो ही रखा है।
China का पड़ोसी देश South Korea दुनिया के उन कुछ एक देशों में शामिल है जिसने कोविड को बेहतरीन ढंग से कंट्रोल किया, लेकिन उसके बावजूद वहाँ के कंस्ट्रक्शन सेक्टर में सैचुरेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर में कम होती इन्वेस्टमेंट की वजह से 2022 में South Korea में स्टील की डिमांड घटी है। ऊपर से South Korea की निर्भरता China जैसी बड़ी इकोनॉमी पर अत्यधिक है, जिस वजह से यह कहना गलत नहीं होगा कि South Korea China से सीधा प्रभावित रहता है। शायद यही कारण है कि China की तरह ही South Korea की Steel Demand का ग्रोथ फोरकास्ट भी इस वर्ष के लिए शून्य ही रखा गया है। इसके बाद चलते हैं हम ASEAN देशों की तरफ। ASEAN देशों में आते हैं इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, थाईलैंड और वियतनाम। लगभग इन सभी देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर का काम जोरों शोरों से चल रहा है। खास करके मलेशिया और फिलीपींस ने अपने कंस्ट्रक्शन सेक्टर पर खासा जोर दे रखा है। 2022 में ASEAN देशों की Steel Demand में लगभग 6% का इजाफा हुआ और 2023 में भी इसी रफ्तार से डिमांड बढ़ने की संभावना है। China और South Korea की तरह ही Japan भी सैचुरेटेड इकोनॉमी है। उसकी Steel Industry अधिकतर ऑटोमोटिव और इंजीनियरिंग सेक्टर पर ही निर्भर रहती है। 2022 में Japan की Steel Demand 2021 के बराबर ही रही। अभी पिछले कुछ समय से सेमीकंडक्टर्स की सप्लाई ईज आउट होने से 2023 में उसका ऑटोमोटिव सेक्टर बेहतर प्रदर्शन कर सकता है, जिस वजह से जापानीज Steel Demand में थोड़ी बहुत वृद्धि की संभावना है। Japan के बाद अब हम रुख करते हैं Russia, Ukraine और CIS कंट्रीज की तरफ। इन महानुभावों के बारे में तो क्या ही कहा जाए, अमेरिका के चक्कर में आकर इन्होंने अपना घर ही फूंक डाला। लगभग एक वर्ष से चल रहे युद्ध की वजह से Ukraine की Steel Industry लगभग तबाह हो चुकी है। 2021 के मुकाबले 2022 में Ukraine की Steel Demand 50% तक गिर गई। अमेरिका और Europe के आर्थिक प्रतिबंधों की वजह से रूस की अर्थव्यवस्था पर भी विपरीत असर पड़ा। इससे पिछले वर्ष रूस में भी Steel Demand लड़खड़ाई और 2.5 मिलियन टन तक से भी ज़्यादा नीचे आ गई। आटे के साथ साथ घुन भी पिस जाता है। रूस Ukraine युद्ध के चलते स्टील और उससे जुड़े रॉ मटेरियल की सप्लाई टूटी, जिससे बाकी के CIS कंट्रीज जैसे Belarus, Armenia, Kazakhstan, Tajikistan, Azerbaijan आदि देशों पर भी विपरीत असर पड़ा। रूस पर लगे प्रतिबंधों का असर 2023 में भी देखने को मिलेगा, जिस वजह से इस क्षेत्र में Steel Demand में गिरावट का सिलसिला जारी रहेगा और इस वर्ष डिमांड 7% तक गिरने का अनुमान है।
रूस Ukraine युद्ध का सबसे अधिक दुष्प्रभाव पड़ा है यूरोपियन यूनियन पर। रूस पर प्रतिबंध लगाने और Ukraine से सप्लाई चेन टूटने की वजह से 2022 में समूचे Europe में पावर क्राइसिस खड़ा हो गया। इससे फैक्ट्रियां बंद होने लगीं, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने लगा, इन्फ्लेशन कई गुना बढ़ गया और लोगों की बाइंग पावर बेहद कम हो गई। इन सभी कारणों की वजह से समूचा Europe मंदी से जूझ रहा है। 2022 में इसकी Steel Demand साढ़े तीन प्रतिशत तक गिरी और 2023 में भी यह डिमांड एक से डेढ़ प्रतिशत तक और गिरने की संभावना है। USMCA क्षेत्र में आते हैं United States, Mexico और Canada, यानी कि अधिकांश नॉर्थ अमेरिका। वर्ष 2022 में यूएस में फेडरल रिजर्व द्वारा कई बार इंटरेस्ट रेट बढ़ाए गए, जिस वजह से वहां के बाजार में ग्रोथ की रफ्तार कम हुई। रफ्तार कम होने की वजह से मंदी की आशंकाएं जताई जा रही थीं, लेकिन फिर भी स्टील की डिमांड नेगेटिव में जाने से बची रही। इसका मुख्य कारण रहा ऑटोमोबाइल सेक्टर में बेहतर प्रदर्शन और प्रेसिडेंट बाइडन द्वारा महत्वाकांक्षी बाईपार्टिसन इंफ्रास्ट्रक्चर लॉ की घोषणा। इस लॉ के तहत यूएसए में जर्जर हो चुके पुलों का पुनर्निर्माण किया जाएगा और पुरानी रेलवे लाइंस और सड़कों को दोबारा नए सिरे से बिछाया जाएगा। इससे इंफ्रास्ट्रक्चर को बल मिलेगा और मंदी से बचे रहने में मदद भी मिलेगी। कुल मिलाकर World Steel Association ने इस वर्ष USMCA क्षेत्र में Steel Demand दो प्रतिशत तक बढ़ने की उम्मीद जताई है। सेंट्रल एंड South America के अधिकतर देश भारी इन्फ्लेशन से जूझ रहे हैं। इनमें Brazil, Argentina, Peru, Chile, Bolivia और पैराग्वे प्रमुख हैं। South America में पिछले वर्ष तीव्रता से महंगाई बढ़ी और कमजोर आर्थिक नीतियों के कारण स्टील की डिमांड लगभग आठ प्रतिशत तक नीचे गिर गई। लेकिन अच्छी बात यह है कि South America अपने बड़े भाई नॉर्थ अमेरिका की इकोनॉमी से खासा प्रभावित रहता है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि South America पिछले वर्ष Steel Demand में अपनी 2021 की परफॉर्मेंस भले ना मैच कर पाया हो, लेकिन इस वर्ष 2022 के मुकाबले अच्छा प्रदर्शन करेगा। अब हम आते हैं Africa पर। जब भी बात स्टील व इकोनॉमी की होती है तो Africa का नाम शायद ही कभी लिया जाता है। अक्सर अफ्रीकी देशों को किसी भी सकारात्मक डिस्कशंस में नज़रअंदाज ही किया जाता रहा है, लेकिन लगभग सभी डेवलप्ड कंट्रीज़ की तरह ही Africa भी सैचुरेशन पॉइंट से अभी कोसों दूर है और इसी वजह से अभी कई वर्षों तक Africa में स्टील की डिमांड बढ़ती रहेगी। 2023 में भी भले धीमी गति से ही सही, लेकिन बढ़ोतरी का सिलसिला जारी रहने की उम्मीद है। Africa के बाद आते हैं Middle East पे। Middle East की इकोनॉमी हमेशा से ही तेल के निर्यात पर निर्भर रही है। रूस Ukraine युद्ध के कारण पिछले वर्ष दुनिया की निर्भरता Middle East countries पर बढ़ी।
और उसे तेल के अच्छे दाम भी मिले और निर्यात भी बढ़ा, नतीजतन उसकी Steel Demand भी बढ़ी। अधिकतर Middle East में, खास करके इजिप्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम चल रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि अधिकतर Middle East देशों में स्टील की डिमांड 2022 के मुकाबले इस वर्ष बेहतर रहेगी। अंततः बात करते हैं भारत की। विश्व के स्टील जगत में भारत एक उभरता हुआ और चमकता हुआ सितारा है। स्टील के क्षेत्र में इसे अभी बहुत लंबी दूरी तय करनी है। यही कारण है कि एक लंबे समय तक भारत की Steel Demand बढ़ती रहेगी। 2022 में इंफ्रास्ट्रक्चर पर रिकॉर्ड स्पेंडिंग के साथ भारत की Steel Demand 6% तक बढ़ी है, जो कि दुनिया के किसी भी देश से सबसे ज़्यादा है। उम्मीद है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में यह निवेश 2023 में भी जारी रहेगा, जिससे Steel Demand 7% तक बढ़ने का अनुमान है। यूरोपीय देशों में एनर्जी क्राइसिस की वजह से स्टील प्रोडक्शन में गिरावट आएगी, उसकी भरपाई भी भारत निर्यात के जरिए कर सकता है। और तो और इस वर्ष चीन का स्टील निर्यात गिर सकता है, क्योंकि उसकी नई पॉलिसी के तहत वह कमोडिटी स्टील की जगह वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स के निर्यात पर अधिक फोकस करना चाहता है। ऐसे में भारत के स्टील निर्यात को बल मिलेगा। 2020 में सेमीकंडक्टर्स की सप्लाई ईज आउट होते ही भारत में पैसेंजर कार मैन्युफैक्चरिंग में भारी उछाल देखा गया। उम्मीद है कि यह सिलसिला 2023 में भी जारी रहेगा। मैं हमेशा से ही यह मानता आया हूं कि यदि आप स्टील सेक्टर से जुड़े हैं तो इस समय भारत से बेहतर विकल्प दुनिया में कोई नहीं है। World Steel Association के आंकड़े भी यही दर्शाते हैं। यदि मैं इन सभी देशों के आंकड़ों को समराइज करूं तो हम पाएंगे कि इस वर्ष यानी 2023 में भारत के साथ साथ North America, South America, Africa, Middle East, Japan और ASEAN देशों में स्टील की डिमांड बढ़ेगी। वहीं Europe, Russia व अन्य CIS देशों में डिमांड कम होगी और China व साउथ Africa में डिमांड न बढ़ेगी और न ही घटेगी। तो कुल मिलाकर देखें तो विश्व भर में साढ़े तेईस मिलियन टन डिमांड बढ़ेगी और साढ़े पाँच मिलियन टन डिमांड घटेगी। यानी कि 2022 के मुकाबले 2023 में नेट Steel Demand 18 मिलियन टन बढ़ेगी। लेकिन दुख की बात यह है कि इस बढ़ोतरी के बावजूद Steel Demand 2021 के लेवल तक नहीं पहुंच पाएगी। इसे यदि हम स्टील के रेटों के साथ जोड़कर देखें तो आप मोटा-मोटा यह मानकर चलें कि 2023 में औसतन स्टील रेट 2021 के औसत रेटों से कम, लेकिन 2022 के औसत रेटों से ज़्यादा रहेगा। दोस्तों, यदि आपको लगता है कि हमारा कंटेंट आपकी लाइफ में थोड़ा सा भी वैल्यू ऐड करता है तो इसे शेयरिंग के माध्यम से स्टील से जुड़े हर व्यक्ति तक पहुंचाएं। आप खुद 2023 में स्टील का भविष्य किस रूप में देखते हैं वह भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपकी राय हमारे लिए महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।